इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी। सिल्दोईज 8D कैपसूल दो दवाओं से मिलकर बना है जो पुरुषों में बड़े हुए प्रोस्टेट ग्रंथी के इलाज के लिए अलग-अलग तरीकों से काम करती है। यह पेशाप करने में कठिनाई या अधिक बार शौचा ले जाने की आवश्शक्ता जैसे लक्षनों से राहत दिलाने में मदद करता है। यह प्रोस्टेट कैंसर की रोक थाम के लिए इस्तिमाल नहीं किया जाता है। सिल्दो इस एक डी कैपसूल को प्रिस्क्रिप्शन के अनुसार खुराक और अवधी में लेने की सलाह दी जाती है। इसे भुजन के साथ लिया जा सकता है। लेकिन नियमित रूप से एक ही समय पर लेना चाहिए। दवा को बिना कुछले या चबाएं पूरा निगलें। आपको डॉक्टर से परामर्श किये बिना इस दवा का सेवन बंद नहीं करना चाहिए क्योंकि इस से आपके लक्षन और भी बिगर सकते हैं। दवा के बहतर असर के लिए इलाज का कोस पूरा किया जाना चाहिए। अगर आप किसी भी साइड इफेक्ट से परेशान है या वो ठीक नहीं हो रहे हैं, तो बिना देरी किये अपने डॉक्टर से परामर्श करें। Simple lifestyle changes can help you manage your symptoms better. जैसे ही आपको इच्छा महसूस हो, तभी पेशाप करने की कोशिश करें। हाला कि अपने bladder को खाली करने के लिए कभी भी जोर या बल न लगाएं। रात में सोने से या बाहर जाने से कुछ घंटे पहले आपको caffeinated पही या शराब पीने से बचना चाहिए। अगर आप कोई अन्य दवा ले रहे हैं या किसी अन्य स्वास्थि स्थिती से पीडित हैं, तो इलाज प्राप्ट करने से पहले अपने डॉक्टर को इस बारे में सूचना दें। अगर आप मोतिया बिंदी या ग्लुकोमा के कारण आँखों की सरजरी कराने जा रहे हैं, तो इस दवा के इस्तिमाल के बारे में अपने आँख के डॉक्टर को बताएं। लिवर या किड्नी रोग वाले रोगियों को प्रिस्क्रिप्शन लेते समय सावधान रहना चाहिए और डॉक्टर की सलाह के अनुसार उन्हें नियमित फॉलो अप प्राप्त करना चाहिए। विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें। और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें धन्यवाद